Class 10, आज हम hindi की कार्यपत्रक 90 करने वाले हैं और ये आपकी तिथि 24 February 2021 के लिए आपको दी गई है। देखिए गाइज, ये जो आपका काव्य खंड का भाग है बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत अच्छे से इसे worksheets में पढ़ाया गया था, हमने भी आपको बहुत अच्छे से कराया था और इसकी रिवीजन भी कराई जा रही है। अब तक तो हर बच्चे को इसके सभी प्रश्न उत्तर रट गए होंगे, इतनी बार आपको worksheet में कराया जा चुका है। प्यारे बच्चों, अब हम कार्यपत्रकों के माध्यम से विभिन्न पाठों की पुनरावृत्ति यानी कि अभ्यास कर रहे हैं और इसी क्रम में आज हम सूर के सूर के पद की पुनरावृत्ति के अभ्यास करेंगे। तो आइए काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ें और फिर प्रश्नों के उत्तर दें। तो इसको आपको देख के समझ में आ गया होगा कि कृष्ण वाला ये काव्य खंड है। तो जरा पहले थोड़ा सा पंक्तियों को पढ़ लेते हैं। मन की मन ही मांझ रही, मन की मन ही मांझ रही, कहिए जाड़ कौन पे उधो ना ही परत कही। तो वो कह रही हैं कि जो मन की बातें हैं वो मन में ही रह गई हैं उद्धव से। देखिए इसमें जो बातें हैं वो उद्धव और गोपियों के बीच में हो रही हैं। उद्धव कौन है? उद्धव कृष्ण के संदेश लेके आए हुए, उनके वैसे वो कज़न होते हैं, ठीक है, वो कृष्ण का संदेश लेके गोपियों के पास आए होते हैं, तो उन्हीं से वो गोपियां कह रही होती हैं। अवधि उधार आस आवन की, तन मन विधा सही, अब इन जोग सेदसनी सुन सुन विरहनी विरह दही। विरह की जो अग्नि होती है यानी कि किसी से दूर रहने की जो तड़प है उसके बारे में बताती हैं गोपियां उद्धव को। चाहती होती गुहारी जितही, ते उत ते धार बही, सूरदास सब धीर परही, क्यों मर्यादा ना लही। कि क्यों मर्यादा नहीं रखी कृष्ण ने, जो मतलब सबको मर्यादा का पाठ पढ़ाते हैं, मर्यादा का पाठ सिखाते हैं, वो कृष्ण जब उनकी बारी आई तो खुद ही उन्होंने मर्यादा नहीं रखी। किस चीज़ की मर्यादा की यहाँ पे बात की जा रही है? यहाँ पे मर्यादा रखी की बात की जा रही है प्रेम की, क्योंकि जो कृष्ण थे जब वो गए थे तो उन्होंने गोपियों से वादा किया था कि वो वापस आएंगे उनके पास लौट के। तो गोपियाँ वही उन्हें कह रही हैं कि उद्धव को कि जो खुद मर्यादा की बात करें उन्होंने ही मर्यादा प्रेम की नहीं रखी। अब यहाँ पे आपको प्रश्न दिया हुआ है, मन ही मन की मन में मांझ रही, किसने किससे कहा? मन की बात मन में रह गई, किसने किससे कहा? का है गोपियाँ उद्धव से कह रही हैं, गोपियाँ श्री कृष्ण से, उद्धव गोपियों से, या श्री कृष्ण गोपियों से। तो देखिए इसका उत्तर जो है का होगा। जो गोपियां हैं वो उद्धव से बात कह रही हैं कि जो हमारे मन की बात थी वो मन में ही रह गई। गोपियों की आशा क्या थी? जो गोपियां हैं उनकी क्या आशा थी? दूसरे प्रश्न में बोला हुआ है, तो यहाँ पे का है श्री कृष्ण आएंगे या नहीं आएंगे। ख है श्री कृष्ण देर से ही सही लेकिन आएंगे, श्री कृष्ण शीघ्र आएंगे, श्री कृष्ण कभी नहीं आएंगे। तो जो गोपियों की क्या आशा थी? गोपियों की आशा थी ख। गोपियाँ को ये लगता था कि श्री कृष्ण हैं वो इतने बड़े, मतलब वो कभी झूठ नहीं बोल सकते, अगर उन्होंने कहा है तो वो ज़रूर आएंगे, भले देर से ही आए लेकिन वो अवश्य आएंगे। तीसरा है गोपियों की विरह अग्नि बढ़ने का क्या कारण था? विरह अग्नि का अर्थ होता है कि तड़प, ठीक है, किसी से मिलने की तड़प या बिछड़ने की जो वेदना होती है उसे विरह अग्नि कहते हैं। तो तीसरे में बोल रहा है श्री कृष्ण का वियोग, गोपियों का विरह अग्नि बढ़ने का क्या कारण था? श्री कृष्ण का वियोग। ख है श्री कृष्ण का संदेश, उद्धव की वाणी या योग संदेश। तो यहाँ पे उनकी विरह अग्नि क्यों बढ़ गई थी? तो इसका उत्तर होगा योग संदेश। क्यों? क्योंकि जब उनको एक तो श्री कृष्ण खुद नहीं आए, ऊपर से जब वो योग का संदेश भेजते हैं, वो कहती हैं कि हम उनके इंतज़ार में थी तब भी ठीक था, लेकिन जब वो योग का संदेश भेजते हैं कि तुम सब इन सब चीज़ों को छोड़कर योग करो, तब उनकी विरह की अग्नि बढ़ जाती है और वो क्रोधित होती हैं। चौथे में है गोपियाँ क्या तोड़ने की बातें कर रही हैं। तो यहाँ पे बोला है साहस, मर्यादा, कर्मकथा या आशा। तो देखिए इसका उत्तर होगा मर्यादा। गोपियाँ जो हैं वो श्री कृष्ण को कहती हैं कि उन्होंने प्रेम की मर्यादा नहीं रखी और प्रेम की मर्यादा जो है उसका खंडन किया है। उद्धव कौन थे? उद्धव कौन थे? सैनिक थे? जी नहीं, सैनिक तो थे ही नहीं वो। ग्वाले थे? जी नहीं, वो तो उनके गोकुल गांव के थे ही नहीं। संदेशवाहक थे या पथिक थे? तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर होगा ग, संदेशवाहक। किसके? श्री कृष्ण के संदेशवाहक थे, संदेश लेके आए थे इसलिए वो संदेशवाहक थे। इसके बाद पांचों में बोला है गोपियों की कौन सी बात मन में रह गई और गोपियों ने किन मर्यादा की बात कही है और क्यों। तो इन दोनों प्रश्नों के उत्तर हम लिखित में देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए इनके उत्तर देख लेते हैं। बोला है गोपियों की कौन सी बात उनके मन में रह गई। तो गोपियां श्री कृष्ण से अपने हृदय की बात करना चाहती थी, इतने दिनों से उन्होंने जो उनसे वार्तालाप करना चाहती थी वो, परंतु श्री कृष्ण के वापस ना आने के कारण उनकी मन की बात मन में ही रह गई। पर जब श्री कृष्ण नहीं आते हैं तो जो गोपियों की मन की बात थी वो उनके मन में ही रह जाती है। सातवां है गोपियों ने किस मर्यादा की बात कही और क्यों। तो गोपियों ने श्री कृष्ण से प्रेम की मर्यादा ना रखने की बात कही है। वो कहती हैं श्री कृष्ण जो सबको मर्यादा बताते हैं उन्होंने खुद मर्यादा नहीं रखी, क्योंकि जब श्री कृष्ण गोकुल छोड़कर गए थे तो उन्होंने गोपियों से वापस आने की बात कही थी कि एक दिन वे अवश्य वापस आएंगे, परंतु वे वापस लौटकर नहीं आए। तो ये आपका छठा और सातवां आंसर था।
ये चैप्टर, ये जो काव्य खंड है बहुत इंपॉर्टेंट है और worksheet में इतनी बार कराया जा चुका है कि I hope आप लोगों को सभी प्रश्न रट गए होंगे। राम लक्ष्मण परशुराम संवाद और ये सुर जो हैं, पद हैं सुर के, दोनों ही। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आपको सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।